Hello guys welcome back to my channel. So guys आज की वीडियो हम करने वाले 55,000 रुपए में फुल्ली गेमिंग PC Build और ये जो कि गेमिंग PC Build होने वाले एकदम तबाही लेवल का होने वाले, क्योंकि इस जो कि PC Build के साथ आप बड़ी इजीली टेन एटी पी सेवन तक आप सिक्सटी सेवेंटी या फिर जितने जिस तरह से गेम रहेगा वहाँ पर आप हंड्रेड प्लस एफ एस भी निकाल सकते हैं। एंड यहाँ पर अगर आप शौक रखते हो भाई जो कि एडिटिंग का तो वो भी बड़ी ईजिली कर सकते हो। एंड अगर आपको करनी है स्ट्रीमिंग तो भाई आप इस जो कि PC Build के साथ स्ट्रीमिंग भी कर सकते हो। तो यार ये काफ़ी ज़्यादा कैपेबल PC Build होने वाले जहाँ पर हम सभी जो कि पार्ट्स को एकदम न्यू बाय करने वाले एंड इसी के साथ यहाँ पर हमारा जो कि 55,000 रुपये में एक PC Build हम यहाँ पर जो कि बिल्ड करने वाले हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के आज की जो कि तबाही लेवल का PC Build को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कर दो एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह से पीसी रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो एंड वो जो कि साथ में लगा हुआ बेल नोटिफिकेशन यार उसे प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलेगा। अब चलिए बढ़ते हैं हमारे जो कि PC Build की तरफ। लेकिन यार अगर आपको और किसी जो कि प्राइस बजट में अगर आपको PC Build देखना है या फिर अगर आप PC Build करना चाहते हो तो अगर आपको देखना है तो सभी के लिंक यहाँ पर मैंने वीडियोस के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आपका जो भी बजट है उस जो कि बजट के हिसाब से वहाँ पर जाकर उस वीडियो को देख सकते हो। अब यार हमारे ये जो कि PC Build में यानी कि 55,000 रुपये PC Build में जो हमने सीपीयू चूज किया है वो एकदम से एक नंबर वाली चॉइस यहाँ पर मैंने आपके लिए निकाल के लाया जो कि आती है भाई राइजन की तरफ से, ऑब्वियसली बात है राइजन फाइव थर्टी फाइव हंड्रेड। अब गाइस ये जो कि Procesor काफ़ी ज़्यादा अच्छा Procesor है, हालांकि काफ़ी सारे लोगों ने इसकी जो कि प्राइस है मतलब इंक्रीज करके रख दी है, चाहे हम जो कि मतलब ऑफलाइन स्टोर में भी देखते हैं चाहे हम जो कि ऑनलाइन स्टोर में भी देखते हैं, लेकिन अभी भी एक काफ़ी अच्छा Procesor आपको देखने के लिए मिल जाएगा, जहां पर आपको सिक्स कोर मिल जाते हैं, सिक्स थ्रेड्स यहाँ पर आपको मिल जाएगी। एंड परफॉर्मेंस की बात करें तो इसके जो मैक्स बूस्ट क्लॉक है वो देखने को मिल जाएगी अप टू आपको फोर पॉइंट वन गीगाहर्ट्ज़ की। एंड यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाते हैं भाई नाइनटीन एम बी की कैश एंड ये जो कि अपने साथ लेके आता है सिक्सटी फाइव वैट की टीडीपी। तो यार काफी ज़्यादा अच्छा Procesor है, आप इसे भी बाय कर सकते हो। और मैं यहाँ पर आपको एक जो ऑप्शन दे देता हूँ कि अगर गाइस आपको राइजन थ्री थर्टी थ्री हंड्रेड एक्स अगर आपको अवेलेबल मिलता है, हालांकि ये जो कि Procesor को ऊपर अलग से ही ब्लैक मार्केटिंग करके रखी है सभी लोगों ने, लेकिन फिर भी अगर आपको सही प्राइस में मिलता है तो आप उसे भी इस जो कि PC Build में यूज कर सकते हो। वो आपको बेटर वैल्यू और काफ़ी अच्छी वो दमदार परफॉर्मेंस ऑफर कर देता है। लेकिन यार आज के टाइम के लिए वो जो Procesor आपको नहीं मिलने वाला है, क्योंकि यार मिलता भी है तो आपको ज़्यादा पैसे देने पड़ेंगे। इसी वजह से हम इस जो कि PC Build में राइजन फाइव थर्टी फाइव हंड्रेड use करने वाले, जो कि हमारे इस जो कि PC Build के लिए और हमारे बजट के लिए मोर देन सफिशिएंट होने वाले हैं। तो अगर आपको इसे परचेस करना है तो फटाफट से नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में amazon की लिंक दे, वहां पर जाकर आप परचेस कर लीजिए, क्योंकि बाद में इसकी जो प्राइस है बढ़ भी सकती है कम भी हो सकती है, क्योंकि अभी पीसी पार्ट्स के बारे में प्राइसिंग यार काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएट होते रहती है। बात करते हैं हमारा इस जो कि PC Build का Motherboard के बारे में, तो Motherboard भी यहाँ पर हम जो कि एक बी फोर फिफ्टी चिपसेट के साथ आने वाला Motherboard चूज करने वाले, जो कि आता है एम एस आई की तरफ से, M S I B four fifty M pro max V D H वाला यहाँ पर हम जो कि Motherboard यूज करने वाले, जो कि हमारे जो कि Pc Build के लिए मोर देन सफिशिएंट होने वाला है। यहाँ पर आपको फोर रैम स्लॉट मिल जाती है एंड साथ ही साथ M dot two S S D का स्लॉट भी मिल जाएगा और जो कि पी सी आई का स्लॉट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है और स्टील आर्मर्ड है या फिर एल्यूमिनियम, इसी तरह से कुछ जो कि मेटल का वहाँ पर जो कि यूज किया हुआ है। तो आपकी जो कि ग्राफिक्स कार्ड की स्टेबिलिटी है वो यहाँ पर आपको काफ़ी कमाल के मिल जाएगी। ओवरऑल इसके अगर वी रैम सेक्शन भी देखेंगे तो वी रैम सेक्शन भी यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं। तो आप इसके साथ रैम और साथ ही साथ हमारे जो कि Procesor को ओवरक्लॉक भी आप डेफिनेटली जो कि Motherboard के साथ कर सकते हो, जिस प्राइस सेगमेंट में आता है one of the best quality यहाँ पर जो कि ऑफर कर देता है। एंड इसके साथ आपको कोई भी बायस वगैरह अपडेट करने की जरूरत नहीं, ऑटो बस में राइजन फाइव थर्टी फाइव हंड्रेड को ये जो कि सपोर्ट करता है। तो इसका भी बैंक लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। चलिए यार आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं हमारे यहाँ पर मेन इंपॉर्टेंट कंपोनेंट जो कि गेमिंग के लिए माना जाता है। तो गाइस जो हमारा ग्राफिक्स कार्ड, तो ग्राफिक्स कार्ड के लिए यहाँ पर हम जो कि यूज करने वाले हैं की तरफ से आने वाला उनका G T S sixteen sixty super का ग्राफिक्स कार्ड, जहाँ पर आपका मैसिव सिक्स जी बी की वी रैम देखने के लिए मिल जाएगी, जो कि इंश्योर करेगी भाई आज के टाइम के लिए सभी गेम को आपको मस्त से टेन एटी पी अल्ट्रा लेवल तक आपको गेमिंग करवा के दे देगा। एंड अगर आप अल्ट्रा तक प्रीसेट रखते हो तो यहाँ पर आपको सिक्सटी प्लस एफ एस यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगी। एंड अगर आपको पुराने वाले गेम चलाते हो तो भाई यहाँ पर आप टू के तक भी खेल सकते हो पुराने वाले गेम। एंड साथ ही साथ अगर आपको टेन एटी पे अल्ट्रा तक चलाते हो तो हंड्रेड प्लस एफ एस भी आपको किसी किसी गेम में मिल जाएंगे। तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा ऑप्शन जाता है कि अगर आपको बजट से थोड़ा सा ऊपर जाना है तो आपको ये ग्राफिक्स कार्ड वो सारी चीज़ें दिलवा के दे देता है कि भाई आप लॉन्ग टर्म तक आप इस जो के ग्राफिक्स के साथ मस्त से ऐसे जो कि गेमिंग कर सकते हो। एंड साथ ही साथ यहाँ पर आपको काफ़ी सारी चीज़ें और भी मिल जाती है। ओवरऑल डिजाइन भी देखेंगे तो डुअल फैन एडिशन यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो काफ़ी अच्छा ही जो कि ग्राफिक्स कार्ड आपको मिल जाते हो तो आप इसे ही जरूर परचेस कर ला। इसका भी बैंक लिंक यहाँ पर मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दी है। बात करते हैं हमारे नेक्स्ट कंपोनेंट जो है रैम। अब रैम के लिए यहाँ पर मैंने एट जी बी की सिंगल स्टिक ही यहाँ पर यूज की है, जो कि आती है भाई कॉर्सर की तरफ से three thousand two hundred mega hertz वाली। अब यार आप बोलेंगे यार मैं फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपये यहाँ पर जो कि Pc Build कर रहा हूँ और वहाँ पर सिर्फ मैं एटी जी बी की स्टिक लगा रहा हूँ, मतलब ये कौन सा लॉजिक हो चुका है। तो गाइस लॉजिक के लिए सिर्फ मैं यहाँ पर से इतना ही बताना चाहूँगा कि बाकी वीडियो की तरफ मैं भी यहाँ पर जो कि है ना डुअल चैनल में चला सकता था, यानी कि एट एट जी बी की सोलह जी बी की रैम यहाँ पर मैं जो कि परचेस कर कर आपको बता सकता था। लेकिन गाइस मैं जो उस तरीके से Pc Build नहीं करना है कि मतलब आपके पैसे वो थोड़े से वेस्ट हो। यानी कि क्या होगा, यहाँ पर मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर समझा देता हूँ कि अगर यहाँ पर ये जो कि Pc Build में अगर आप एट एट जी बी की दो रैम मतलब कि बाय करेंगे ना, तो उसके साथ आपको ये ना एक चीज़ के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, वो है आपके ग्राफिक्स कार्ड के लिए। तो ग्राफिक्स कार्ड आपको थोड़ा सा सिक्सटीन फिफ्टी सुपर वाला आपको परचेस करना चाहिए, मतलब करना होगा कि अगर आपको रैम नहीं खरीदनी है तो। तो यहाँ पर मैंने क्या किया है कि जो भाई मेन इंपॉर्टेंट कंटेंट है हमारे जो कि Pc Build के जो है Procesor एंड साथ ही साथ ग्राफिक्स कार्ड, तो वो एक बार अच्छे ले लिए ना तो भाई आप जो कि Ram को बाद में भी अपग्रेड कर सकते हो। आप ग्राफिक्स कार्ड को जो Procesor को आप बाद में अपग्रेड नहीं कर सकते हो। यानी कि अभी के लिए आपने सिक्सटीन फिफ्टी सुपर ले लिया एंड अगर आप बोलते हो कि भाई फ्यूचर में मेरे पास दो तीन हज़ार रुपये आ जाते तो मैं ये जो कि ग्राफिक्स कार्ड को डालकर सिक्सटीन सिक्सटी सुपर बाय कर लूँगा, तो भाई आप जो कि वैसा नहीं कर सकते हो, आपको डायरेक्टली ग्राफिक्स कार्ड नया परचेस करना पड़ेगा। लेकिन गाइज Ram के साथ ऐसा नहीं, Ram के एक आपको बहुत ही ज़्यादा बढ़िया एडवांटेज मिल जाता है कि Ram को अभी के लिए आप एक बाय कर सकते हो एंड फ्यूचर में रहकर अगर आपके पास तीन चार हज़ार रुपये आ जाए तो, तो आप और एक जो कि Ram परचेस कर कर सीधा अपने जो कि सिस्टम के ऊपर लगा सकते हो, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। इंस्टॉलेशन भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाता है, उसमें कुछ जो कि आपको वायरिंग बेरिंग करने की भी प्रॉब्लम नहीं आती है। तो Ram में यहाँ पर मैंने एटी जी बी की ली है जो कि three thousand two hundred megahertz के ऊपर आ जाती है। एट जी बी में भी आप काफ़ी सारे जो कि गेम्स को प्ले कर सकते हो, अपने जितने भी काम है वो आप डेफिनेटली कर सकते हो। क्योंकि मैंने यहाँ पर मेन जो कि हमारे पैसे है, और मैं आपको एक हमेशा टिप देना चाहूँगा कि आपके ज़्यादा से ज़्यादा पैसे है ना वो आप अपने जो कि Procesor के ऊपर लगाओ एंड साथ ही साथ ग्राफिक्स कार्ड के ऊपर लगाओ, क्योंकि ये सारी जो कि चीज़ें वो आप है ना इतनी जल्दी अपडेट नहीं कर सकते। अगर आप उसे अपग्रेड करने के लिए जाओगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा पैसे देने पड़ेंगे, लेकिन अगर आप Ram को, Storage को, इन सारी चीज़ों को अपग्रेड करने के लिए जाए तो काफ़ी ज़्यादा सिंपल सा इंस्टॉलेशन हो जाता है एंड ईजिली आप इसे जो कि अपग्रेड कर सकते हो। तो इस वजह से यहाँ पर मैं एट जी बी की Ram यूज करने वाली, जिसका कि बैंक लिंक यहाँ पर मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। अब चलिए बात करते हैं हमारे जो कि अगले कंपोनेंट के बारे में। तो अगला कंपोनेंट आ जाता है भाई हमारी SSD। तो यहाँ पर हम यूज करने वाले टू फोर्टी जी बी की किंगस्टन की SSD, जो कि अभी के टाइम के लिए आपको काफ़ी ज़्यादा वैल्यू अच्छी ऑफर कर देता है। एंड हमारा जो कि विंडोज है वो हम इसमें ही इंस्टॉल करने वाले हैं। एंड साथ ही साथ भाई जो कि अगर एडिटिंग के लिए आपको कुछ जो कि बढ़िया सा सॉफ्टवेयर है अगर आप ज़्यादा यूज़ करते हो तो उसको भी आप जो कि हमारे SSD में इंस्टॉल कर सकते हो, या फिर आपके कुछ जो कि ऐसी फेवरेट गेम है जिसे आप काफ़ी ज़्यादा खेलते हो तो आप उसे जो कि SSD में इंस्टॉल कर सकते हो। तो विंडोज़ किस तरह से इंस्टॉल करते हैं उसके बारे में फुल्ली एक डेडिकेटेड वीडियो बनाई, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन आपको ऊपर आई कार्ड में दे दिया है, तो वहाँ पर जाकर आप विंडोज़ किस तरह से इंस्टॉल करते हैं वो भी आप जो कि जान सकते हैं। और भाई हमारे जो कि मास Storage के लिए यानी कि वीडियोस वगैरह या फिर जो भी आपके रॉ फाइल्स है उसे रखने के लिए हम यहाँ पर यूज करने वाले हैं वन टी बी की सीगेट की तरफ से आने वाली हार्ड ड्राइव, जो कि एक मैकेनिकल हार्ड ड्राइव रहेगी। तो काफ़ी मतलब कि हमारा बजट में भी देखेंगे तो मतलब SSD भी आ रही है, साथ ही साथ हार्ड ड्राइव भी आ रही है, तो Storage भी आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा यहाँ पर जो कि होने वाले। बाय the way दोनों के लिंक यहाँ पर मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। बात करते हैं हमारे Power Supply के बारे में, तो Power Supply के लिए हम यूज करने वाले कॉर्सर की सी वी फोर फिफ्टी वैट की Power Supply, जो कि एट्टी प्लस बॉन्ड सर्टिफिकेशन के साथ आपको देखने को मिल जाएगी। वायर्स आपको ऑलमोस्ट यहाँ पर आपको ब्लैक ही मिल जाते हैं, तो केबल मैनेजमेंट में आपको जो कि लुक है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा निकल कर आएगा। एंड हमारे जो कि पावर के कंजप्शन के हिसाब से देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा सफिशिएंट होने वाले, इससे ज़्यादा आपको पैसे या फिर उससे भी ज़्यादा वाटेज का आपको Power Supply खरीदने की कोई भी ज़रूरत यहाँ पर से नहीं है। बात करते हैं लास्ट कंपोनेंट के बारे में, जो है भाई हमारा Cabinet. तो Cabinet के लिए ऑलमोस्ट यहाँ पर हमारे पास थ्री थाउजेंड रुपीज़ बचते हैं, तो थ्री थाउजेंड रुपीज़ में मेरी जो भी पसंद के वो मैंने यहाँ पर जो कि लिंक दे दिया है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा रिकमेंड करूँगा कि जी का Cabinet परचेस कर लेना है, क्योंकि थ्री थाउजेंड रुपीज़ में आपको ढेर सारे जो कि Cabinets मिल जाते हैं, तो आप अपने जो कि नीड के हिसाब से ले सकते हो। आपको ब्लैक चाहिए, व्हाइट चाहिए, भाई आपको जो कि आर जी बी वाला चाहिए, नॉन आर जी बी।
चाहिए, तो मतलब जिस तरीके से चाहिए उस तरीके से आप यहाँ पर जो कि परचेस कर सकते हो। एंड साथ ही साथ अगर आप कंफ्यूज हो कि भाई कौन सा Cabinet परचेस करना चाहिए तो उसके बारे में भी वीडियो बनाकर रखिए, उसका भी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऊपर आई कार्ड में दिया है, वहाँ पर जाकर आप अपना जो कि ड्रीम Cabinet परचेस कर सकते हो। तो गाइस टोटल इसका जो कि अगर प्राइस देखेंगे तो वो हो जाता है भाई 55,000 रुपीज़ अभी के टाइम के लिए। तो अगर आप इसे Pc Build करना चाहते हो फटाफट से पार्ट्स को बाय कर लीजिए amazon से, सभी का लिंक यहाँ पर मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो अगर आप इसे असेंबल करेंगे तो भाई यहाँ पर उसकी परफॉर्मेंस है गेमिंग की, चाहे हम बात करते हैं एडिटिंग की, चाहे हम बात करते हैं स्ट्रीमिंग की, ऑल टुगेदर आपको काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ जाएगा। आपको जो गेम्स है भाई एकदम से मक्खन की तरह चलने लगेगी। एंड ये जो कि Pc Build है काफ़ी ज़्यादा फ्यूचर प्रूफ भी रहने वाले है, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी सारे जो कि ऐसे पार्ट्स है जो कि मतलब लंबे समय तक चल जाएंगे, जैसे कि हमारा Procesor, ग्राफिक्स कार्ड ओवरऑल जो Motherboard काफ़ी लंबे समय तक समय तक आपके पास रहेंगे या फिर चलेंगे, उसमें कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाला है। तो बस यार हमारा ये जो कि Pc Build यहाँ पर ही एंड हो जाता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दो एंड चैनल पे नए हो तो भाई इसी तरह से वीडियोस देखने के लिए चैनल को भी आज सब्सक्राइब करके साथ का बेल आइकन उसे प्रेस कर सकते हो। तो मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट ऐसी इन्फॉर्मेशन भरी वीडियो के साथ में, तब तक के लिए खुश रहे एंड गुड बाय।